भूतों के बारे में बोलते हुए मैंने कहा है कि टोटल भूत जिन लोगों को लगते हैं उनमें अगर हम परसेंटेज निकालें तो करीबन अस्सी सौ अस्सी से नब्बे प्रतिशत परसेंटेज स्त्रियों का होता है। ज्यादा से ज्यादा दस प्रतिशत से बीस प्रतिशत तक पुरुषों को भूत लगता है। अब ये क्यों होता है? क्यों स्त्रियों के ब्रेन में ऐसी कोई चीज है कि जिसके कारण उनको भूत लगेगा? जो भी हमारी फिजियोलॉजिकल जानकारी है उसके आधार पर ऐसा कोई फर्क हम कर नहीं सकते स्त्री के ब्रेन में और पुरुष के ब्रेन में, ये हम जानते हैं। इसमें भी जो अस्सी प्रतिशत समझो हम मानते हैं कि स्त्रियों को भूत लगता है, यानी भूत में जो प्रमाण होता है उसमें अस्सी प्रतिशत स्त्रियां होती है, उसमें भी करीबन अस्सी प्रतिशत यानी कुल सिक्सटी टू सिक्सटी थ्री परसेंट स्त्रियों को जो भूत लगता है वो मैलिंगरिंग होता है, यानी ढोंग सदृश भूत होता है। इसमें काफी ढोंग का हिस्सा होता है, भूत का बहाना बनाया जाता है। इसके पीछे का कारण हमको समझ लेना चाहिए। मैंने एक बहुत ही विस्तार से आपके सामने उदाहरण रखा था वर्धा जिले के एक गांव का। वहां चार लड़कियों को लगातार भूत आने लग गया। पहली लड़की को भूत आया था, वो तो बेचारी उपवास कर रही थी, पेट में कुछ नहीं था इसलिए बेहोश गिर गई। जब उसने देखा कि उसके शरीर में भूत आने के बाद जो पति बात करने के लिए उपलब्ध नहीं होता है, सास कभी पति के पास जाने नहीं देती है, वही पति सास के सामने मेरे पास बैठता है, मेरी सेवा करता है, मुझसे बात करता है, मुझे खिलाता है, मुझे कॉफी पिलाता है। तो ये इसके लिए एक नया शोध था, नया अनुसंधान था। और उसके बाद में उसके शरीर में बार-बार भूत आता है, क्योंकि भूत आने के कारण उसे कुछ फायदे मिलते हैं। उसी के देखा देखी उसी की उसके साथ में जो तीन सहेलियां रोज कपड़े धोने के लिए जाते थे, उनके भी शरीर में भूत आना शुरू हुआ। ये चारों लड़कियां उनकी जो जिंदगी में जो समस्याएं हैं, डे टू डे की समस्याएं हैं, पुरुष प्रधान समाज रचना में जिस ढंग की समस्याएं उनको फेस करनी पड़ती है, उनके जवाब उनके पास नहीं होते हैं, उससे बाहर आने के कोई पर्याय नहीं होते हैं, तो भूत का बहाना निकालकर उसमें से कुछ सहूलियत वो प्राप्त करना चाहती है, या फिर हो सके तो ये समस्याएं छुड़ाने का या फिर समस्याओं से मुक्ति पाने का प्रयास करती है। ये भी हमने देखा था।
तो टोटल हमारे समाज में जो स्त्रियों की स्थिति है वो बहुत ही विचित्र स्थिति है। आम जो स्त्री होती है बहुत काम करना पड़ता है उसे, घर भी संभालना होता है। भूत लगने का प्रमाण ज्यादातर जो होता है वो निम्न स्तर वर्ग में होता है, यानी जिनका आर्थिक स्तर निम्न है ऐसे लोगों में ज्यादा होता है। गरीबों में, एकदम लोअर मिडिल क्लास में यह प्रमाण बहुत ज्यादा होता है। उस वर्ग की स्त्री को बहुत ही मेहनत करनी पड़ती है। एक तरफ बच्चों को संभालना है, घर के पूरे काम करने हैं, घर के जो बड़े बड़े लोग हैं, चाहे सास हो, चाहे ससुर हो, चाहे ननंद हो, इन सब लोगों को भी संभालना है, उनकी गालियां भी खाना है, पति की भी गालियां खाना है, रात दिन काम करना है। और केवल घर का काम करना नहीं है तो अर्थार्जन भी करना है, बाहर में भी जाकर काम करना है। तो रात दिन इतनी मेहनत करने के बावजूद किसी की सहानुभूति नहीं मिलती है, मदद नहीं मिलती है। इन स्त्रियों में ये मैलिंगरिंग का भूत होने का प्रमाण बहुत ज्यादा होता है। और शायद इन्हीं स्त्रियों में से बाकी भी भूत के प्रमाण जो होते हैं वो भी इन्हीं स्त्रियों में से ज्यादा होते हैं। तो एक सामाजिक परिस्थिति, ये भी एक बहुत बड़ा कारण इसके पीछे है। इसमें बहुत मानसिक कुंठा होती है। दिन रात मेहनत कर रही लेकिन पति का पूरा सुख उसे प्राप्त नहीं हो रहा है, पति का प्रेम नहीं मिलता है, पति प्रेम भी करता है तो व्यक्त नहीं करता है, उसके मुंह से अनायासा हमेशा गालियां निकलती हैं, इसलिए उसकी मानसिक कुंठा होते रहती है। काफी इमोशंस उसके दबके रहते हैं। पुरुष के बारे में एक ये पैट्रियार्कल सोसाइटी होने के कारण, पुरुष प्रधान समाज रचना होने के कारण शायद ऐसा नहीं होता है। जब कभी उसका इमोशनल इमोशंस उसके मन में दब जाती है, उसकी मानसिक कुंठा होती है, तो वो एक्टिंग आउट होता है। दस गालियां देगा, बच्चों को मारेगा, पत्नी को मारेगा, शराब पीकर बहुत धिंगाना करेगा, शराब पीने के बाद में गाली गलौज करेगा। ये एक्टिंग आउट होने का तरीका हो सकता है, इसे एक्टिंग आउट होता है। उसके मन में जो भी मानसिक कुंठा पैदा हुई है शायद उसका कैथार्सिस हो जाता है। स्त्री ऐसा कुछ नहीं कर सकती।
वो बच्चों को मारती है तो उसमें से उसको आनंद नहीं मिलता है, उल्टा दुख होता है कि मैंने अपने बच्चों को मारा है, इसलिए वहां भी उसका एक्टिंग आउट नहीं होता है। बाकी दूसरी कोई जगह उसको नहीं है। तो ये सब अन्याय एक तरफ से अपने रिश्तेदारों की ओर से होने वाला, पति की ओर से होने वाला, सास ससुर की ओर से होने वाला सहते रहे, दबी इमोशंस वैसी की वैसी रहे, मानसिक कुंठा रहे, ये इन सब से वो छुटकारा पाना चाहती है। और शायद भूत शरीर में आने के बाद इससे छुटकारा पाने का एक अवसर उसे मिलता है। ये साइकोलॉजिकल मानसिक कुंठा के बारे में मैं बात कर रहा था।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे YouTube चैनल Shyam Manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।